ICU से lalu yadav का समर्थकों के लिए पहला संदेश, क्या बोले आरजेडी सुप्रीमो?
आप लोगों ने सब दुआ किया, अच्छा फील कर रहे हैं हम, अच्छा फील कर रहे हैं।
आरजेडी सुप्रीमो lalu yadav ने सिंगापुर के अस्पताल से किडनी ट्रांसप्लांट के बाद पहला संदेश दिया है। अपने संदेश में आरजेडी सुप्रीमो ने कहा है कि आप सभी की दुआओं से अच्छा महसूस कर रहे हैं। lalu yadav का सिंगापुर में किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है। छोटी बेटी rohini acharya ने अपने पिता lalu yadav को अपनी किडनी दी है। दरअसल lalu yadav की बेटी और राज्यसभा सांसद Misa Bharti ने मंगलवार को ट्वीट किया। Misa Bharti ने ट्वीट में लिखा, आप सबकी दुआओं ने ही पापा का मनोबल बढ़ाया, उन्हें बेहतर महसूस करवाया। आज पापा ने आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद कहा है। Misa Bharti के ट्वीट में एक वीडियो भी था जिसमें lalu yadav का एक वीडियो संदेश था। इस वीडियो में lalu yadav कहते दिखे कि आप सभी की दुआओं और प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। करीब 11 सेकेंड के वीडियो में lalu yadav दो दो बार अच्छा फील करने की बात कहते दिखे।
आप लोगों ने सब दुआ किया, अच्छा फील कर रहे हैं हम, अच्छा फील कर रहे हैं।
इन सब के बीच मंगलवार को पीएम नरेंद्र मोदी ने बिहार के डिप्टी सीएम और lalu yadav के बेटे तेजस्वी यादव को फोन किया। इस दौरान pm modi ने तेजस्वी यादव से lalu yadav के स्वास्थ्य के बारे में जानकारी ली। उन्होंने lalu yadav का हालचाल जाना। इसके पहले भी जब lalu yadav की तबीयत खराब हुई थी तब pm modi ने तेजस्वी यादव को फोन किया था और lalu yadav की सेहत के बारे में जाना था। बताते चलें कि lalu yadav लंबे समय से किडनी की समस्या से जूझ रहे थे। उनकी एक किडनी ने काम करना बंद कर दिया था। डॉक्टरों ने उन्हें किडनी ट्रांसप्लांट की सलाह दी थी। डॉक्टर की सलाह पर कुछ दिनों पहले lalu yadav सिंगापुर में रहने वाली अपनी छोटी बेटी rohini acharya के पास पहुंचे थे। सिंगापुर में ही lalu yadav की किडनी ट्रांसप्लांट हुई है। फिलहाल lalu yadav और उनको किडनी देने वाली rohini acharya अस्पताल में एडमिट हैं। दोनों का स्वास्थ्य ठीक है। खास बात यह है कि lalu yadav को अपनी किडनी देने पर rohini acharya की खूब तारीफ हो रही है। बता दें कि lalu yadav के ऑपरेशन की तैयारी कई दिनों से की जा रही थी। सिंगापुर में ऑपरेशन से पहले लालू परिवार के कई सदस्य पहुंचे थे। राबड़ी देवी, तेजस्वी यादव, Misa Bharti के अलावा कई और करीबी लोग भी सिंगापुर में मौजूद रहे। Misa Bharti अपने पिता lalu yadav के स्वास्थ्य को लेकर उनके साथ मौजूद रहती हैं। वो पिता की किडनी ट्रांसप्लांट के लिए सिंगापुर में पहुंची थी। वो समय समय पर सोशल मीडिया के जरिए lalu yadav की हेल्थ अपडेट देती रहती हैं।
इसी बीच सिंगापुर में किडनी ट्रांसप्लांट के बाद पहली बार lalu yadav का एक वीडियो मैसेज आया, जिसे Misa Bharti ने सोशल मीडिया पर शेयर किया। इस वीडियो मैसेज में lalu yadav कहते दिखे कि आप लोगों ने दुआ किया, अब हम अच्छा फील कर रहे हैं। बता दें कि अस्पताल में जब lalu yadav का ऑपरेशन चल रहा था, उस वक्त तेजस्वी यादव, राबड़ी देवी, Misa Bharti समेत अन्य लोग अस्पताल में ही मौजूद थे। दूसरी तरफ lalu yadav के समर्थक उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना को लेकर हवन भी कर रहे हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए देखते रहिए oneindia hindi.